नमस्कार एक पर फे स्वागत है का ओ के ग्रेडिट में और आज आप मेरा बैग्राउंड दे सकते हैं गाउंग बाला बैग्राउंड है और वह इसलिए क्युकि हम लगातार वोकल फोर लोकल की बात कर रहे हैं आज हम बात करेंगे किस तरह से बांस की टोकरियां बनाई जात तो आप इस वीडियो को अंतक देखिएगा क्योंकि आप अंतक देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से हम भी अपने हाथ के हुनर से एक बिजनस को एक विवसाय को शुरू कर सकते हैं इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखेगा कि आपको किस तरह के वीडियो और देखने हैं बिजनस को लेकर और साथ ही साथ सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल बेल आइकॉन का बटन जरूर दबाईएगा तो चलिए बिना देर के रुक करते हैं एक ऐसे परिवार का जो काफी सालों से टोकरी बनाने के बिजनस से जुड़ा है और किस त काफी सालों से चल रहा है टोकरी बनाते हैं ये लोग और साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ कि अगर आप पालंपूर से चलते हैं तो लगबग 8 किलोमेटर की दूरी पर ये गाउन पड़ता है पढ़िहार खर इसका नाम है तो आईए वोकल पर लोकल की हम बात कर रहे हैं हम इस तरह के बिजनेस को बढ़ावा दे रहे हैं जो आपके संस्कृति से चुड़े हैं जो आपके ट्रडिशन से चुड़े हैं साथ ही साथ जिसमें आपका हाथ का हुनर है और मैं आपको बता दूँ कि अजे कुमार की जो माता जी है वो है आपका नाम अंजू और अंज त्रोसेट आता है 20-25 परसेंट बारा मीने चलता है यह सीजन बरसाइद के मोसम में थोड़ा तंगी आ जाती है वारिश बगएरा होती है काम करने को दिक्कत होती है और जैसे सूखा होता है, जैसे मोसम बगार अच्छा होता है, गर्मियों के दिन होते हैं, तो उसमें फिर काम चलता है, पर इतना ठीक है, ठंड में बिकती नहीं है, फिर जैसे जैसे बेट करना पड़ता है फिर उसके बाद एक दो मिने, फिर उसके बाद जैसे मोसम साफ होत होता है यह थोड़ा क्लाइमेंट चेंज होता है जैसे ठंड है जैसे फिर गर्मिंगी दो तीन में इनिवेट करना पड़ता है उसके बाद फिर काम चलता है और यह आपसे पूछना चाहूंगी कि यह जो जितना भी raw material है यह आपको आसपास कहीं से मिल जाता है यह इसके लिए आपको कहीं दूर जाना पड़ता है पहले दूर जाना पड़ता है फिर उसके बाद उसको मतलब फारना पड़ता है चीरना फारना पड़ता है उसके बाद यह स्मान निकाला जाता है बहुत बारिकी से फिर उसके बाद मतलब यह चीज जो ही आइटम तियार होती है मैं देखरी हूं यहां पर तमाम लोग काम कर रहे हैं तो आपके साथ यही लोग काम करते हैं यह इसके अलावा भी है नहीं बस यह है इतने हैं चार पांच लोग है गाउ में ही इस तरह की टोकरियों की डिमांड होती है कि बाहर से भी आपको डिमांड आती है नहीं फिल्ला तो वैसे गाउं में ही अभी पूर्ण माः बताइए जिस तरह से व०ोकल्वल्पा लोकल के हम बात कर रहे हैं तो की सिरह से इन सब चीजों को जो हाथ से बनी हुई चीजों हैं उनको बढ़ावा दिया जाना चाहिए वह जाहते हैं कि जो भी काम करना चाहते हैं या उसक्र जाते हैं हाथों से ही मिशीन से क्योंकि जो हुद हाथों से हां तुम मैं नहीं है है मारा मॉट तर बदेशर पूरा तो कि यह कुछी भी हमारी मैन पाइसा के सड़ा थो नी किया भी तक मैं को मद्द कुछ यह बस हम अपने काम करते हैं ठोड़ बहुत जो हता है आप बताईए सरकार किस तरह से मदद करती है इस काम को बढ़ावा थे क्यूंकि सरकार का ही है वोकल फॉर लोकल का नारा नहीं अभी तक तो कोई मदद नहीं हाई है अगे देखते हैं तो यह हमारा खास एपिसोर था वोकल फॉर लोकल की सीरीज में जहां पर हमने बताया कि किस तरह से गाउं में एक परिवार टोकरी बनाता है लेकिन उनका कहना कि अभी तक सरकार से किसे तरह की कोई मदद नहीं मिलती है इस काम को लेकर और हाजाही तोर पर मशक्कत जरूर है इस चीज को बेचने में जो अपनी संस्कृति को आगे लेकर जा रहे हैं उनके चीजे खरी दिये रादर कि आप बड़े-बड़े मॉल्स में जाकर या फिर कहीं और जाकर उन पर पैसा खर्च करते हैं आप इन लोगों से चीजे खरी दिये और इस तरह से वोकल फॉर लोकल को प्रोमोट कीजे धन आवाद